अपनी सिस्टर की डेट का बदला लेने के लिए उसके साइकोलाजिस्ट के वाइफ और बेटी के साथ उसका प्रदर सम्मन रखता है वो साइकोलाजिस्ट को ये अपनी सिस्टर की डेट के लिए दोशी मानता है अब आगे क्या होगा ये आज के हमारी मुवी Every Breath You Take ये 2021 की Hollywood Thriller मुवी हम जानेंगे अगर आपको वीडियो से लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब बिना खिजिदरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते है ग्रेस अपने बेटे के साथ घर पर जा रही थी अचानक से एक गाडिने ने टकरा दिया इस एक्सिडन में उसकी बेटे की डेट हो गई थी एक्चुल में ग्रेस उसकी सेकंड वाइफ है उसकी फर्स वाइफ से उसे एक बेटी है जिसका नाम है लूसी लूसी को अभी अभी अपने ओल्ड स्कूल से निकाल दिया गया था क्योंकि उसने स्कूल में नशे किये थे फिलिप उस पर बहुत गुसा था पर ग्रेस लूसी को बचा ले दिये इनकी फैमिली में आज के लिए एक दूसरे से कुछ भी बात नहीं करते फिलिप की एक पेशेंटी जिसका नाम था डैफनी डैफनी पहले बहुत ये अभी उस रिलेशनशिप में थी उनके जगड़े होते थे उसका बॉइफरेंट उसे मारा करता था जबसे वो फिलिप की पेशेंट बनी उसके बाद उसने अपनी लाइफ में बहुत सारे चेंज़ेस लाए अपने बॉइफरेंट से ब्रेक अप कर लिया था उसकी लाइफ और फिर से ट्रैक पर आ रही थी और इसका पूरा ग्रेडिट वो फिलिप को देती है फिलिप आजकल बहुत ही डिस्टिंग रहता है तो ग्रेश उससे बात करती है खहती है हम कही वैकेशन पर चल सकते है अपनी रिलिशन्शिप को वो फिर से सुधार ना चाती थी पर फिलिप का इस बात पर कुछ भी ध्यार नहीं था क्रेश भी गुष्से में यहां से चली गई फिलिप की एक कॉनफरेंस थी जहाब और अपनी पेशन डैफनी के बारे में वो बात कर रहा था वो गहता है कि जब वो मेरी पेशन बनी तो मुझसे वो कुछ भी बात नहीं करती थी पर मैंने फिर अपनी लाइफ के बारे में उसे बहुत सारी चाज़े बताना स्टार्ट कर दिया ऐसी बसनल चाज़ है जो मैं मेरी वाइफ को भी नहीं बता सकता इसके बाद उसे लगा कि हम दोनों connect हो सकते हैं इस वज़े से उसने अपनी सारी तकलिफ मुझे पताना स्टार्ट कर दिया इस वज़े से उसके रीकवरी बहुत ही fast हुई थ्री months में ही उसने अपनी life चेंज कर दिया अपनी life के बार में अब वो एक book भी लिख रही है इस conference में फिलिप की friend और boss वेनिसा भी थी वेनिसा फिलिप से यह दिया है तुमने जो नहीं technique यूज़ की ये शायद गलत भी हो सकती है तुम्हें इसे लेकर careful रहना चाहिए यहाँ से घर आते वक्त फिलिप को डैफनी का call आया वह बहुत disturbed थी क्योंकि उसके friend की date हो चुकी है फिलिप को पता था कि डैफनी को suicidal thoughts आते उसने कहा कल आकर मुझसे बात करना अगर तुम चाहो तो अब भी हम बात कर सकते है डैफनी ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है मैं पहले जैसे अब नहीं रही रात में फिलिप जब अपने friends के साथ था तो भी उसके घर बर पुलीस आया डैफनी ने building से कूट कर खुद खुशी की थी फिलिप को ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है अचानक से इस crime scene पर डैफनी का brother James पहुच जाता है वो भी disturbed हो गया जब उसका गुसा शान्त हुआ तो फिलिप उसके पास जाता है अपने आपको उसने introduce कर रहा है James कहता है कि हमारी family के साथ इस तरीके से बहुत बुरी चीज़े होती है जैसे कोई करस हो अब इस situation में हम दोनों stranger एक साथ है ये बात कहने में तो बहुत ही जादा strange थी फिलिप figure out नहीं कर बाता कि डैफनी ने ऐसा क्यों किया वो आज कल तो सब कुछ चीज़े बहुत ही अच्छे से manage कर रही थी अगली दिन James फिलिप के घर बर पहुच जाता है वो गयता है कि तुमारी एक बुक डैफनी के पास थी यही में वापस करने के लिए आया James ने यहाँ पर Grace से भी बात की वो अब डैफनी के हाउस सेल करने वाला था और Grace एक real estate agent है Grace ने फिर उसे डिनर के लिए invite किया यह अलग अलग टोपिक्स पर बात करते है James ने अपने बारे में बताते होगे का कि मैं भी एक बुक लिख रहा हूँ अल्रेड़ी एक बुक उसकी पब्लिस्ट है फिलिप की बेटी Lucy देकर इंप्रेस थी उसे भी ब्राइटर बनना था James उसे बहुत अच्छा लगा था बात में जाते होगे James फिलिप से गहता है कि तुम्हारी फैमिली बहुत ही अच्छी है कभी भी इसे आहत से जाने मत देना फिलिप को James बहुत ही अजीब लगता है तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकलवाने के लिए उसमें उसकी बुक को सर्च किया वो ऑनलाइन मिल नहीं रही थी तो उसका एक फ्रेंड जो एक पब्लिशेर था उसके बास जाकर इस बुक को डिमांड करता है नेकसे इन में हम देखते है कि Lucy अपने निउस्कूल से जब घर आ रही थी तो एक लेक के पास आती है वहाँ पर वो जेमस ही मिली जेमस उसे कॉफी के लिए बुच्छता है उसने भी हा का जेमस ने का कि मैं सप्राइस था कि तुम इस तरीके से अकेले लेक पर थी मुझे लगा था कि तुमारे बहुत सारे फ्रेंड होंगे लुसी ने लास स्कुल में जो भी किया था ये सब बाते उसने जेमस को बता है इस पर जेमस बहुत अस्ता है इन दोनों में अच्छी बॉर्णिंग हो रही थी घर जाते हो जेमस ने का क्या हम दोनों फ्रेंड्स बन सकते है लुसी को भी अच्छा लगा था तो इसके लिए वो मान जाती है आज फिलिप के फ्रेंड वेनेसा ने अपने ओफिस में उसे बुलाया वो कहती है तुमारे खिलाफ एक कंप्लेंड है एक अनोनमस कंप्लेंड थी किसी को लगता है कि फिलिप के अज़िब से टेक्निक की वज़े से डैपने ने सुसाइट कर ली अब उस पर इंक्वाइरी होने वाली है वेनेसा फिलिप से अलग अलग व्वेशन्स पोछती है फिलिप इस पर गुसा हो गया था वो कभी भी डैपनी हर्ट हो अगले दिन वो जेमस से मिलने के लिए गई वो जेमस के साथ जो भी हुआ इसके लिए सौरी कहती है जेमस ने कहा कि मुझे पता है तुम सब कुछ समझ सकती हो तुमारे बेटे के जाने के बाद तुम और तुमारे हस्बन ने सब कुछ चीज़े बहुत ही सही से मेंटेन की है ये सब सुनकर ग्रेस रोने लगती है कहती है एक्चुल में हमने कभी भी इसके बार में बात नहीं की मैं और मेरा बेटा घर आ रहे थे सब कुछ बहुत ही नॉर्मल था और अचानक से सब हो गया ग्रेस उसके पास आकर उसे सारा देता है ये मुमेंन एक दूसरे के साथ गुजारने के बाद ग्रेस घर पर आती है लुसी घर के बहार जा रही थी तो फिलिप उसे क्वेशन पुछने लगता है पर लुसी इरिडेट होकर वहां से निकल की हम देखते हैं कि उस जेम्स के साथ ही थी जेम्स उसे रिवर के पास एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी जगा पर लेकर आया लुसी को ये बहुत ही अच्छा लगा था वो बुछती है क्या मेरी फैमिली में तुमें कुछ अजीब लगता है हम सब में हमेशा कुछ ना कुछ तो टेंशन होता है मेरे ब्रदर के गुज़र जाने के बाद फिलिप और ग्रेस ये दोनों मुझसे बहुत ही दूर चले गए जेम्स कहता है कि मैं समझ सकता हूँ इसी वज़े से अपने फादर का टेंशन पाने के लिए तुम जान बुच कर ट्रवल में आ जाती हो लुसी को लगता है कि जेम्स उसे बहुत ही अच्छी तरीके से समझता है ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को किस करते है आज रात ग्रेस जेम्स के बारे में ही सोच रही थी फिलिप ग्रेस के पास आया खहता है प्लीज जेम्स का हाउस तुम सेल मत करना ग्रेस इस बात पर गुस्सा होगे वो उसकी बात मानने नहीं वाली अगली दिन फिर फिलिप जेम्स के पास ही पोच गया वो गहता है कि प्लीज मेरी वाइफ को फायर करतो जेम्स ने कहा कि ठीक है वैसे भी अब में हाउस सेल नहीं करने वाला था जाने से पहले वो फिलिप से कहता है कि कभी-कभी आप कुछ अच्छा करने की कोशिश करो पर उसके लिए आप कोई खुद को बलेम उठाना पड़ता है लोग आपको इस वज़े से हर्ड कर देते हैं अब ये सब बात सुनने के बाद फिलिप को लग रहा था कि उसकी कंप्रेंट करने वाला जेम्स ही था इसके बारे में वो वेनेसा से बात करता है वेनेसा कहती है कि अगर जेम्स साइकोटीक है तो डारेकली तुम पर वो खाओ करता इस तरीके से अलग-अलग वेस से तुम्हें हर्ड करने की कोशिश नहीं करता फिलिप को अब तक इसके बारे में आईडा नहीं था पर जेम्स एक्जैक्ली वही कर रहा था फिलिप की बेटी लुसी के साथ रिलिशेंशिप रख कर उसे हो हर्ड कर सकता है आज रात भी जेम्स और लुसी एक जगा पर पार्टी बर गए थे यहाँ पर फिलिप की फ्रेंड भी आ जाते है लुसी डर गे और जेम्स को लेकर बहार चले गे लुसी ने जेम्स एका कि हाउस सेल करने के बाद तुम क्या करोगे शायद इसकंडरी से चले जाओगे जेम्स कहता है कि हाँ लुसी ने का प्लीज मुझे भी तुम्हारे साथ लेकर चलो जेम्स थोड़ा सा सोच कर इस पर हाँ कहता है नेक सीन में हम देखते है कि फिलिप ने रेलाइस किया था कि ग्रेस उसे गुसा है वो उसे गयता है जिस वाकेशन के बार में तुम बात कर रही थी वहाँ पर हम चल सकते हैं ग्रेस उसे यह दिये कि ऐस तरीके से कभी भी तुमारा अच्छा मोड हो तुम उसे सही से बात कर रहे हो ये सब चीज़े नहीं चलेगी फिलीप को ग्रेस को हमेशा अच्छी तरीके से टीट करना पड़ेगा ग्रेस को लगता है कि सिर्फ जेमस उसे समझ पाता है तो अगली दिन उसके पास हो चली कि फिलीप को भी ग्रेस पर शक आ रहा था तो उसने उसका पीछा किया ग्रेस जब जेम्स के पास आती है कहती है कल के बार में भूल नहीं पारी ये दोनों करीब आ गए और ये दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इस सारी चीज़े फिलिप देख रहा था घर आने के बाद ग्रेस को बहुत ही ज़्यादा गिल्टी लगा फिलिप की बास फिने सा उसे फिर से बुलाती है कहती है तुम्हारे खिलाफ अप एक्शन होने वाला है अगर बोर्ट को लगा कि तुम गिल्टी हो तो तुम्हारे लाइसन जा सकता है डैफनी के डेट के बाद फिलिप के पास कोई भी पेशन भी आनी रहे थे आज रात लूसी और जेम्स ये दोनों फिर से मिले है ये दोनों डिसाइड करते है कि कहा जाएंगे जेम्स जब बीर लेने के लिए गया था तो उसके मोबाइल पर ग्रेस का कॉल आता है ये लूसी ने देख लिया उसे लगता है कि दोनों में कुछ चक्कर चल रहा है तो उस पर वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो गया जेम्स उसे मनाने की कुशिश करता है वो कहता है कि मैं हाउस सेल करने वाला था इसी वज़े से ग्रेस ने अब मुझे कॉन्टेक किया है हम दोनों की बीच में कुछ भी नहीं है अब घर जाओ और अपनी बैक पैक करो मैं तुम्हें लिने के लिया हूंगा लूसी भी जेम्स की सारी बाते मान लेती है क्रेस ने आज जो भी किया इस वज़े से और पूरी दिन बहुत ही डिस्टरब थी राद में वो फिलिप से बात कर दिया, कहती है, मुझे तुम्हें कुछ कहना है फिलिप कहता है कि कुछ भी मत को हमारी बेटे की डेट के बाद, मुझे अपने आपको समालना था इस वज़े से मैंने कोपी मेकेनिजम डेवलप कर लिया सारी चीज़ों के लिए मैंने तुम्हें ही बलेम किया था जो भी हुआ इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी मुझे इस तरीके से तुमसे दूर नहीं जाना चाहिए था तुम्हें सपोर्ट करना चाहिए था आज जो भी हुआ यह सब मेरी ही गलती है मेरी ही वज़े से तुम जेम्स के पास गई थी फिलिप ने ग्रेस को अल्रेटी माफ कर दिया था इन दोनों ने अपनी गलती रियलाइज करकर एक दूसरे को माफ कर दिया लूसी अब जाने के लिए रेडी थी पर जेम्स उसे रात में लेने के लिए आया ही नहीं उसे बहुत बार कॉल करती है वो इस सब बातों से बहुत ही हार ब्रोकन हो गई थी आज टाउन में जाते हैं ग्रेस की गाड़ी बन बढ़ गी जेम्स भी वहाँ से गुजर रहा था तो उसे लिव देता है ग्रेस का घर का टन आया पर जेम्स आगे चला गया उसे बुछती कि तुम मुझे कहा लेकर जा रहे हो जेम्स उसे हर्ड कर सकता था तब ही ग्रेस को फिलिप का कॉल आया एक कॉल आउन रखकर ग्रेस जेम्स से गया थी कि ब्लीज मुझे गाड़ी से नीची उतार दो ग्रेस ने फिगर आउट किया और फिलिप से बात करता है कहता है तुमने मुझे बहुत हर्ड किया है अपनी लोकेशन उसने फिलिप को बता दी फिलिप भी जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया जेमस ने गाड़ी को ब्रेक लगा कर ग्रेस को भेहुच कर दिया था वो देखता है कि आगी से गाड़ी आने वाली है इस गाड़ी से टकरा कर वो ग्रेस और अपने आप को मार देने वाला था परदावी लास्ट मुमेंट पर उसने गाड़ी को कंट्रोल कर लिया फिलिप जल्दी से ग्रेस को गारी से बाहर निकल दाया पर जेम्स वहाँ से भाग गया इस सारी चीज़ों के बारे में फिलिप ने पुलीस से बात की पर जेम्स ने कुछ भी इलिगल नहीं किया उसके खिलाव कोई भी प्रूफ नहीं था कि एक्चुल में उसने इसा कुछ भी किया है तो इस वज़े से पुलीस उसके खिलाव कोई भी एक्शन नहीं ले थे यह सब डेंजर में थे तो फिलिप लूसी के पास गया उसे कहता है कि बलीस कहीं भी बाहर मत जाना ग्रेस ने भी लूसी को समझाने की कोशिश की यह जेंस बहुत ही खतरनाक है उससे कोई भी रिलेशन मत रखना इन दोनों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई थी इनसे हो कुछ भी बात नहीं करना चाहती फिलिप ने लूसी को भी इग्नोर किया था इस बात का उसे बहुत ही बुरा लगता है ग्रेस उसे साहरा देती है कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा वो भी तुम्हें समझ लेगी फिलिप ने कहा कि आप अगर किसे से प्यार करते हो तो प्यार आपको जताना चाहिए वरना बहुत ही लेट हो जाता हैzięki सीन में जेमज को कौल आया जो एक मेंडल हॉस्पिटल से था जेमज ने खुद को अड्मेट कर लिया था और वो सिर्फ फिलिप से बात करना चाहता है फिलिप जब वहाँ पर पहुझा तो जेम्स कहता है कि मुझे कनफेस करना है मुझे लगता है कि डैफनी का मुडर हुआ है उसके बॉइफ्रेंड ने ये सब किया होगा डैफनी जो बुक लिख रही थी तुम उसे अपने बारे में जो भी चीज़े बताते थे इस सारी चीज़ जो उसने लिखी हुई थी इसी वज़े से मैं तुम्हारी वाइफ और तुम्हारी बेटी के करीब आ गया था फिलिप इस बहुत गुस्सा हुआ जेम्स आते-जाते कहता है मेरे दिमाग में मुझे आवजे सुनाए देती है वो पुरी तरीके से पागल था रात में फिलिप के घर पर जेम्स का फिर से कौल आया वो गहता है कि मुझे लगता है कि अब मुझे ठीक हो चुका पर फिर भी मेरे हेड में वॉईसेस मुझे आ रहे है जो बता रहे है ही मुझे तुम्हें हर्ट करना थ जेम्स मेंटल होस्पिटल में ही था और वहाँ से और निकल नहीं सकता था फिलिप इस सारी बातों को पीछे छोड़ना चाहता था तो एक दिन अपने फ्रेंज के साथ डिनर पर आया यह उसका वही पब्लिशर फ्रेंड था जिससे उसने जेम्स की बुक की कॉपी माँगी थी अब उसके फ्रेंड ने कॉपी उसे दे दी इसके पीछे जब फिलिप ने देखा तो यहां किसी और कई फोटो था फिलिप समझ गया कि जेम्स डैफनी का ब्रदर नहीं था इस वज़े से डैफनी के फ्रेंड को भी उसने मार दिया पर फिर भी डैफनी उसके साथ आने के लिए रेडी नहीं थी फाइनली गुसे में उसने डैफनी को मार ढाला था अब सारी जेजों के लिए फिलिप कोई दोशी मानता था इसी वज़े से उसे हर्ट करना चाहता था सब रियलाइज करने के बाद फिलिप जल्दी से मेंडर होस्पिटल में कॉल लगाता है वहाँ के डॉक्टर से कहता है कि जेम्स बहुत ज़्यादा डिंजरस है उस पर आप कड़ी नजर रखना डॉक्टर जब जेम्स को देखने के लिए किया तो वहाँ के एक इंप्लोई को मार कर जेम्स वहाँ से भाग गया था जल्दी से लूसी को कॉल करता है कहता है कुछ भी हो जाया घर से बाहर मद निकलना जेम्स आल्रेडि वहाँ बर बहुत चुका था लूसी भी उसके प्यार में थी तो जेम्स ने जब कहा इचलो हम जल्दी से हाँ से निकल जाते है तो लूसी भी उसके साथ आने के लिए पढ़ गया वो उसे गला खोट कर मार ही डालता तभी ग्रेज ने एक बड़ी सी चीज लेकर उसके सर बर मारी इसे ब्लीड होकर उसकी डेध हो गई इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर द कर दो कर दो है